Hello friends, Jayshri stitching में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, बहुत सी महिलाओं को एक समस्या आती है कुर्ती पहनने के बाद कि उनकी कुर्ती जो है वो एक साइड चली जाती है। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उस kurti ki fitting जो है वो सही तरीके से नहीं की होती है। तो आज की वीडियो में मैं आपको kurti ki fitting karne का परफेक्ट तरीका बताऊँगी, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा। तो देखिए, यहाँ पर मेरे पास जो ये कुर्ती आई हुई है, इसका जो स्लीव था वो लॉन्ग स्लीव था, तो उस लॉन्ग स्लीव से मुझे ये छोटा वाला स्लीव बनाना था। तो इस तरह से मैंने इस स्लीव को रेडी करके रखा हुआ है। तो देखिए, ये जो मेरे पास कुर्ती आई है ये चवालीस इंच चेस्ट साइज़ के हिसाब से ये कुर्ती बनी हुई थी। अब इसको हमें थर्टी टू साइज़ के हिसाब से कुर्ती को बनाना है। तो देखिए, बॉडी से जब मैंने मेजरमेंट लिया कस्टमर का तो वो थर्टी टू साइज़ आया है, उसमें हम दो इंच प्लस करेंगे तो वो चौंतीस इंच हो जाएगा। तो उसके हिसाब से हमें इस कुर्ती का fitting करना है। तो ठीक है, तो आपका जो भी मेजरमेंट हो आप उस हिसाब से कीजिएगा। तो आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। इसी प्रकार के सारे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगी और आप मेरी सारे लेटेस्ट वीडियो देख सकेंगे। और वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो देखिए, मेरी कस्टमर का जब मैंने बॉडी से मेजरमेंट लिया तो उनका जो चेस्ट का साइज़ है वो थर्टी टू आया था, तो उसमें मैंने दो इंच लूजिंग ऐड किया तो वो हो गया थर्टी फोर। अब थर्टी फोर के हिसाब से हम यहाँ पे इस कुर्ती का fitting करेंगे। अब देखिए, kurti fitting करने के लिए सबसे पहले आपको क्या चेक करना है, आर्मोल। तो आर्मोल को आपको कैसे चेक करना है, देखिए इस प्रकार से पकड़ना है। ऊपर जो शोल्डर है वहाँ पर पकड़ेंगे और इस प्रकार से देखिए यहाँ पर इस तरह से नापेंगे। तो यहाँ पर आर्मोल जो है आठ इंच है, तो इस प्रकार से आठ इंच पर बराबर मार्किंग करेंगे। और देखिए दूसरे साइड भी हम इसी प्रकार से नापेंगे, तो ये बराबर आठ इंच है। तो देखिए इसी प्रकार से आपका आर्मोल जो है दोनों साइड बराबर होना चाहिए। आपका जो भी मेजरमेंट हो आर्मोल का, तो उस हिसाब से आप ले लीजिएगा। तो देखिए कुर्ती का आर्मोल और आस्तीन का आर्मोल वो दोनों बराबर होना चाहिए। तो इस प्रकार से देखिए बराबर आस्तीन के यहाँ बीचों बीच सेंटर पर इस तरह से टेप रखेंगे और देखिए इस तरह से नापेंगे तो जाओ यहाँ पर आठ इंच आया था आर्मोल कुर्ती में, वही सेम इसमें भी आना चाहिए आठ इंच। इस प्रकार से देखिए बराबर आठ इंच पर मार्किंग करेंगे। और देखिए इस साइड भी हम चेक कर लेते हैं, ये दोनों साइड बराबर होना चाहिए आठ इंच आठ इंच। तो इस बात का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, आर्मोल आपका कुर्ती का और आस्तीन का बराबर होना चाहिए। दोनों में से अगर आर्मोल छोटा बड़ा होगा तो कुर्ती में fitting भी सही से नहीं आएगी, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखेंगे। अब देखिए कुर्ती का हमें यहाँ पे सेंटर पॉइंट निकालना है, बीचों बीच से हमें यहाँ पे एक सीधी लाइन खींचनी है, तभी हम यहाँ पे कुर्ती में सही fitting दे पाएंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने चेस्ट का जो मेजरमेंट लिया है वहाँ पर मैंने fitting के निशान के ऊपर देखिए इस प्रकार से एक एक कट लगाया हुआ है दोनों तरफ। तो टेप को देखिए इस प्रकार से रखेंगे, ये जो कट लगा हुआ है ये देखिए यहाँ पर मैं मार्किंग कर लेती हूँ। तो इस प्रकार से यहाँ पे टेप को रखेंगे और इस तरफ देखिए दूसरा जो कट है यहाँ पर इस तरह से टेप रखेंगे तो ये बराबर अठारह इंच है और अठारह का आधा करेंगे तो ये नौ इंच हो जाएगा। देखिए यहाँ पर मैंने चेस्ट का पहले से मार्किंग कर लिया था, तो इसलिए मैंने यहाँ पे बीचों बीच सेंटर पे अठारह का आधा करके नौ इंच पर यहाँ पे बीचों बीच मार्किंग कर लिया है। अगर आप किसी रेडीमेड kurti ki fitting कर रहे हैं तो कैसे करेंगे, देखिए ये दोनों तरफ जो हमने यहाँ पे कट लगाए हुए हैं कमर की तरफ, तो यहाँ पर देखिए पूरा यहाँ पर इस प्रकार से टेप रखेंगे, पूरा मार्जिन को भी यहाँ पर ले लेंगे। तो देखिए यहाँ पर ये बीस आ रहा है तो बीस का आधा करेंगे तो ये दस इंच हो जाएगा। तो दस इंच पर इस तरह से बीचों बीच मार्किंग करेंगे। तो इस प्रकार से देखिए ये सीधी लाइन हमें यहाँ पे मिल गई है। अब यहाँ पर हम कमर का फोर्थ पार्ट लेंगे। तो देखिए लाइन के इस तरफ हमें कमर का फोर्थ पार्ट लेना है। तो देखिए बॉडी से जब मैंने मेजरमेंट लिया था कस्टमर का तो कमर का मेजरमेंट आया था इकतीस इंच और इकतीस इंच में मैंने दो इंच का लूजिंग ऐड किया तो वो हो गया तैंतीस इंच। तो तैंतीस का हमने यहाँ पे फोर्थ पार्ट लिया है सवा आठ इंच। तो सवा आठ इंच पर इस तरह से मार्किंग करके इस तरह से देखिए चेस्ट के निशान के साथ इसको मिला देंगे। अब देखिए हम यहाँ पे हिप का मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पर हम हिप का भी आ, मार्किंग करने के लिए सबसे पहले सेंटर पर मार्किंग करेंगे। तो देखिए टेप को इस प्रकार से रखेंगे। तो ये पूरा यहाँ पे 21 इंच है तो 21 का आधा करेंगे तो ये साढ़े दस इंच हो जाएगा। तो इस प्रकार से हमें देखिए ये सेंटर पॉइंट मिल गया। तो इस प्रकार से फिर से यहाँ पे एक सीधी लाइन खींच देंगे। तो देखिए यहाँ देखिए ऊपर तक हमने ये पूरी सीधी लाइन खींच दी है। अब इस लाइन के इस तरफ हमें हिप का फोर्थ पार्ट लेना है। तो देखिए बॉडी मेजरमेंट में हिप राउंड आया था छत्तीस इंच, उसमें मैंने दो इंच लूजिंग ऐड किया तो वो हो गया अड़तीस इंच। तो इस प्रकार से यहाँ पे साढ़े नौ इंच पर मार्किंग करेंगे। अड़तीस का फोर्थ पार्ट यहाँ पर हमने लिया है साढ़े नौ इंच। और देखिए इस प्रकार से एक लाइन खींच देंगे आड़ी। तो इस प्रकार से देखिए यहाँ पर हमने हिप का यहाँ पे मार्किंग कर लिया है। अब इस लाइन को इस तरह से मिला देंगे ऊपर वाली लाइन तक। अब देखिए इसके बाद इस तरफ भी इसी प्रकार से हम मार्किंग कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर अड़तीस का हम यहाँ पे फोर्थ पार्ट लेंगे, साढ़े नौ इंच इस तरफ भी। और ये देखिए हिप का मैंने यहाँ पे मार्किंग कर लिया। इसके बाद हम कमर का भी मार्किंग कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर सवा आठ इंच पर इस तरह से मार्किंग करेंगे। तो ये हो गया हमारा कमर का मार्किंग और इसको भी ऊपर की तरफ इस तरह से मिला देंगे। अब देखिए इसके बाद नीचे तरफ भी इस लाइन को इस तरह से मिला देंगे। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर हमने दोनों तरफ जो है फिटिंग का यहाँ पे मार्किंग कर लिया है। फिटिंग की जो सिलाई हम चलाएंगे वो इसी मार्किंग के ऊपर से चलाएंगे। अब देखिए चाहे तो आप पहले से kurti ki fitting कर सकते हैं, बाद में आस्तीन को लगा सकते हैं, या तो फिर आप आस्तीन को लगाएंगे उसके बाद kurti ki fitting करेंगे। तो यहाँ पर हम सबसे पहले आस्तीन को लगाएंगे, उसके बाद हम kurti ki fitting करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इस प्रकार से मैंने कुर्ती को सीधा करके रखा हुआ है। देखिए सीधी साइड ऊपर की तरफ है कुर्ती की, और इसके ऊपर हमें आस्तीन की सीधी साइड रखनी है। देखिए सीधी साइड के ऊपर सीधी साइड रखेंगे आस्तीन की। जो यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि आपकी आस्तीन जो है वो फ्रंट और बैक में दोनों तरफ बराबर लगनी चाहिए। तो यहाँ पर हम देखिए इसको चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए बराबर ये सेंटर जो है आस्तीन का, इसको हम शोल्डर के जॉइंट के ऊपर रखेंगे और इस तरह से यहाँ पे चेक करेंगे। तो देखिए ये जो हमने यहाँ पे निशान लगाया है यहाँ पर हमारा फिटिंग वाला कट है। तो देखिए आस्तीन का कट और कुर्ती का जो कट है फिटिंग का, चेस्ट का, वहाँ पर ये दोनों बराबर मिलने चाहिए। तो ये दो देखिए यहाँ पर ये बराबर मिल नहीं रहे हैं, हाफ इंच का यहाँ पे गैपिंग है।
अब इसी प्रकार से हम बैक साइड में भी चेक कर लेते हैं कि यहाँ पर ये आस्तीन बराबर लग जाएगी कि नहीं। तो देखिए इस प्रकार से चेक कर लेते हैं। तो इस प्रकार से देखिए बैक साइड में अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर देखिए कुर्ती का जो फिटिंग वाला कट है और आस्तीन का जो कट है दोनों में यहाँ पर भी हाफ इंच का गैपिंग है। देखिए इस प्रकार से, और ये जो हमारी आस्तीन है वो बाहर की तरफ हाफ इंच बाहर की तरफ जा रही है। तो देखिए ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारे जो कुर्ती का जो फ्रंट आर्मोल होता है वो हम गहरा काटते हैं, तो ज़्यादा गहराई से काटने के कारण आस्तीन जो है वो बराबर इस प्रकार से आप लगाएंगे जॉइंट के ऊपर से, दोनों तरफ बराबर नहीं लगेगी। तो क्या करना है, देखिए इस प्रकार से आपका जो आस्तीन का बीच वाला जो सेंटर पॉइंट है उसको आगे की तरफ हाफ इंच सरका के रखेंगे और इस तरह से देखिए बराबर मिला के देखेंगे तो ये बराबर आ रहा है पीछे की तरफ। और देखिए आगे की तरफ भी हम इसको चेक कर लेते हैं तो ये देखिए बराबर आ रहा है। तो इसी प्रकार से आपको आस्तीन को कुर्ती में लगाने से पहले चेक कर लेना है कि आपका आस्तीन जो है फ्रंट और बैक में दोनों तरफ बराबर आ रहा है कि नहीं, इसको आपको चेक कर लेना है। ठीक है, इसके बाद ही आपको कुर्ती में आस्तीन अटैच करना है। तो ठीक है, देखिए यहाँ पर जो शोल्डर है इसका जॉइंट है शोल्डर का, इससे यहाँ हमें आस्तीन को हाफ इंच आगे की तरफ बढ़ा के रखना है इस प्रकार से। देखिए तो देखिए यहाँ पर मैं आपको मार्किंग करके दिखाती हूँ। देखिए इस प्रकार से हाफ इंच आगे की तरफ बढ़ा के रखना है आस्तीन को और यही से हमें आस्तीन लगाना स्टार्ट करना है। तो इस प्रकार से देखिए बराबर यहाँ पर इस तरह से मिला के रखेंगे और यही से हम आस्तीन को लगाना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए इस प्रकार से यहाँ पर सुई को अंदर की तरफ रखेंगे और कुर्ती को इस तरह से घुमाएंगे। अब इसके बाद सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए इस प्रकार से हम आस्तीन को जल्दी से यहाँ पर अटैच कर लेते हैं दोनों तरफ। देखिए कुर्ती में जब भी आप आस्तीन लगाएंगे डबल सिलाई लगाइएगा, इससे ये यहाँ पे अच्छे से मजबूती से अटैच हो जाता है और बाद में सिलाई भी नहीं निकलती है। तो इस प्रकार से देखिए यहाँ पर मैंने दूसरी तरफ भी आस्तीन को अटैच कर लिया है और यहाँ पर भी हम डबल सिलाई लगा देंगे। तो देखिए जहाँ से हमने स्टार्ट किया था आस्तीन लगाना वहीं पर लाके इसको सिलाई को ख़त्म करना है। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए इसको सीधा करके इस प्रकार से नाखून से क्रिच कर लेंगे आस्तीन के ऊपर और इसी प्रकार से अब हम दूसरा आस्तीन भी यहाँ पर अटैच कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने दूसरे तरफ का भी आस्तीन लगा लिया है और देखिए इस प्रकार से नाखून से क्रिच कर लेंगे। अब कुर्ती को देखिए उल्टा साइड पलटेंगे इस प्रकार से और इस देखिए यहाँ पर अब हम इसका फिटिंग करेंगे। अब देखिए यहाँ पर आपको दोनों पार्ट्स को इस तरह से बराबर मिला के रखना है और साइड से एक सिलाई चलाना है। तो देखिए दोनों को जोड़ते हुए हमें यहाँ पे एक सिलाई चलानी है साइड साइड से। तो इस सिलाई को हम सिर्फ कमर तक ही लगाएंगे। हिप का हमने जो मार्किंग किया है वहाँ तक आपको इस सिलाई को नहीं लगाना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने इस तरह से यहाँ पे सिलाई लगा दी है किनारे किनारे। अब दूसरी तरफ भी यहाँ पर हम इसको इस प्रकार से जोड़ देंगे। तो यहाँ पर भी हम इसी प्रकार से किनारे से एक सिलाई चलाएंगे।
और देखिए आस्तीन के जो आर्मोल के जॉइंट्स है इस प्रकार से बराबर आमने सामने आना चाहिए, कहीं पर भी ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इस प्रकार से देखिए हमने किनारे से एक सिलाई चला दी है, दोनों तरफ हमने इस प्रकार से इसको जोड़ दिया है फ्रंट और बैक पार्ट को। अब ये जो हमने मार्किंग किया था यहाँ पर से हमें फिटिंग की सिलाई चलाते जाना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले आस्तीन में मोरी का मार्किंग कर लेते हैं। तो देखिए मोरी की पूरी गोलाई है ग्यारह इंच, तो उसका आधा करते हैं तो ये साढ़े पाँच इंच आ जाएगा। तो इस प्रकार से साढ़े पाँच इंच पर मार्किंग कर लेंगे। अब यही से हमें फिटिंग की सिलाई लगाना स्टार्ट करना है। तो इस प्रकार से देखिए यहाँ पर हम फिटिंग की सिलाई चला देते हैं। तो जो हमने मार्किंग की थी वही मार्किंग के ऊपर से हम इस प्रकार से सिलाई लगाते आएंगे, जहाँ पर हमारा हिप का हमने मार्किंग किया है वहाँ तक। और इस प्रकार से सुई को अंदर की तरफ रखेंगे और इस प्रकार से कुर्ती को पलटेंगे और डबल सिलाई यहाँ पर लगा देंगे। तो देखिए डबल सिलाई मैंने यहाँ पर लगा दिया है फिटिंग का, और साइड से एक और सिलाई लगा देंगे मार्जिन के लिए। और इस प्रकार से देखिए हमने यहाँ पे दो सिलाई लगा दी है। तो दूसरी तरफ देखिए इसी प्रकार से हम जो हमने मार्किंग किया है उसी के ऊपर से फिटिंग की सिलाई चलाएंगे। तो यहाँ पर भी हम मोरी का मार्किंग कर लेते हैं सबसे पहले, और इस प्रकार से देखिए साढ़े पाँच इंच पर हम निशान लगाएंगे मोरी का। और देखिए जो हिप का हमने मार्किंग किया वहाँ से हमें फिटिंग की सिलाई लगाना स्टार्ट करना है इस प्रकार से। फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद एक दो सिलाई और लगा देंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने दूसरे साइड भी फिटिंग कर लिया है। अब इसके बाद हम यहाँ पर साइड चौक बनाएंगे कुर्ती के। तो कुर्ती के साइड चौक बनाने के लिए हमें इस प्रकार से देखिए कुर्ती को उल्टी साइड ऊपर की तरफ रखना है कुर्ती का, और इस प्रकार से देखिए हाफ इंच तक हमें डबल फोल्ड कर लेना है। तो इस प्रकार से देखिए मैंने डबल फोल्ड कर लिया है कपड़े को, और यहाँ पर हम ऊपर से एक सिलाई चलाएंगे। तो इस प्रकार से देखिए डबल फोल्ड करते जाना है और इस प्रकार से ऊपर से एक सिलाई चलाएंगे। जो हिप है वहाँ तक आपको सिलाई लगाते आना है। और यहाँ पर देखिए इस प्रकार से सुई को अंदर की तरफ रखना है, कुर्ती को पलटना है इस तरफ, और दूसरी तरफ के पार्ट में भी हमें इस प्रकार से कपड़े को फोल्ड करते जाना है। आधा इंच तक डबल फोल्ड करेंगे और एक सिलाई लगाते जाना है। तो देखिए पूरा फ्रंट और बैक दोनों पार्ट्स में हम इसी प्रकार से साइड चौक बना लेते हैं। तो इस प्रकार से देखिए अच्छे से आपको फिनिशिंग के साथ ये साइड चौक बनाने हैं कुर्ती के। तो देखिए यहाँ पर हमने फ्रंट और बैक दोनों पार्ट्स में साइड चौक बना लिए हैं। अब किनारे किनारे से एक सिलाई और चलाएंगे साइड चौक के ऊपर से। तो ये देखिए बराबर इस तरह से किनारे किनारे एक सिलाई और चलाएंगे तो ये अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी यहाँ पर। देखिए यहाँ पर मैंने पूरी सिलाई लगा दी है फ्रंट और बैक दोनों पार्ट्स में। तो हमारे साइड चौक यहाँ पर बन गए हैं। ये देखिए कितना अच्छा यहाँ पे फिनिशिंग के साथ हमने बना दिया है। अब चलिए कुर्ती को हम सीधा कर लेते हैं।
तो देखिए हमारी कुर्ती बिल्कुल यहाँ पर रेडी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपकी कुर्ती भी एक साइड जाने लगती है तो आप अगर इसी प्रकार से kurti ki fitting करेंगे इस तरीके से तो आपकी कुर्ती में भी अच्छे से फिटिंग आ जाएगी और एक तरफ कुर्ती घूमने का जो प्रॉब्लम है वो नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स, आपको यह वीडियो कैसे लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा और वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.